आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ जिससे आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा मनी सेविंग हो जाएगी। उसके अलावा टाइम सेव भी होगा तो वीडियो को एंड तक वॉच करना और उम्मीद करती हूँ तमाम टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बहुत अच्छी लगेंगी। तो चलते हैं अपनी टिप नंबर वन की तरफ। मेरी जो टिप नंबर वन है वो इस तरह की बॉटल को लेकर है। आप लोगों ने कोई भी बॉटल ले लेनी है, ठीक है, प्लास्टिक की, और उसको मिड में से इस तरीके से कट कर लेना है। कट करने के बाद हम इसका बहुत ही बेहतरीन ऑर्गेनाइज़र बनाने वाले हैं। यहाँ पे आपने बॉटल को जो है ना वो एंड तक कट कर लेना है, सिर्फ नीचे से दो इंच का इसमें छोड़ देना है, ठीक है। पूरा इसको कट नहीं करना मिड में से, इस तरीके से आपने इसको कट करना है। कट करने के बाद हमारे यहाँ अक्सर औकात क्या होता है, औज़ार इधर उधर बिखरे हुए होते हैं और टाइम पर कभी भी नहीं मिलते। तो इस तरीके से आप लोगों ने अपने तमाम पेचकस, उसके बाद टेस्टर और प्लास तमाम, और उसके अलावा जी मेजरिंग टेप्स होती हैं, वो आपने तमाम चीज़ों को जो है ना इस तरीके से इसके अंदर रख देना है। इससे क्या होगा, तमाम चीज़ें आपकी ख़राब भी नहीं होंगी और एक ही जगह पर सेव भी हो जाएंगी और टाइम पे भी मिल जाएंगी। तो ये देख सकते हैं कितना अच्छा सा हम लोगों ने इसका एक ऑर्गेनाइज़र बना लिया। आप लोग भी इस तरीके से बना सकते हैं और उम्मीद करती हूँ आज की ये टिप आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो जी इसके साथ साथ हम चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी जो अगली टिप है ना वो एलुमिनियम फॉयल को लेकर है। जब भी हमें एलुमिनियम फॉयल की ज़रूरत होती है ना तो हम लोग क्या करते हैं, उसको सिंपल इस तरह से खोलते हैं और ऐसे जो है ना उसको कट करना स्टार्ट कर देते हैं और वो बहुत बुरे बुरे तरीके से उसकी कटिंग होती है। तो आज मैं आपको इसको कट करने का एक बहुत ही सिंपल सा तरीका बताने वाली हूँ और बहुत ही ज़बरदस्त है। आप लोगों ने क्या करना है, जब भी एलुमिनियम फॉयल की आप लोगों को ज़रूरत हो तो इस तरीके से आपने इसको फोल्ड करना है और अपने धागे को नलकी जो होती है ना उसको किचन में लाजमी रखा करें। तो इस तरीके से आप लोगों ने धागे को यहाँ रखना है और एलुमिनियम फॉयल को इसके ऊपर फोल्ड कर देना है। धागे को इस तरीके से आप साइड से खींचते जाएंगे और इतनी बेहतरीन इसकी कटिंग हो जाएगी ना। तो यहाँ ही आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से सीक्वेंस में इसकी एक कटिंग हो चुकी है। तो यहाँ पे ये देख लें कितनी बेहतरीन इसकी कटिंग हो चुकी थी, वो भी एक धागे की मदद से। अब जी उम्मीद करती हूँ आज की टिप अच्छी लगी होगी। अब हम इस एलुमिनियम फॉयल को ज़ाया नहीं करेंगे, इसका आपको एक बहुत ही बेहतरीन यूज़ बताने वाली हूँ। हमारे यहाँ क्या होता है कि जब भी कोई स्पून्स वगैरह हम लोग यूज़ करते हैं, यूज़ करने के बाद जो होता है ना वो इस हालत में आ जाते हैं, उनकी शाइन ख़त्म हो जाती है, उनके ऊपर पानी के जो दाग होते हैं ना वो लग जाते हैं और वो हम लोग क्लीन भी कर लेना उनको रगड़ रगड़ के तो वो क्लीन नहीं होते। तो उसको आज क्लीन करने का आपको एक बहुत ही बेहतरीन टिप बताने वाली हूँ। यहाँ पे आप लोगों के जितने भी स्पून्स हैं, फोक्स हैं, कोई हांडी के बड़े बड़े स्पून्स हैं, तो उनको आज हम क्लीन करेंगे। आपने एक बाउल ले लेना है, उसमें डाल देना है गर्म पानी। उसके बाद जी ये एलुमिनियम फॉयल को इस तरीके से आप लोगों ने इकट्ठा करके ऐसे और इस पानी के अंदर डाल देना है। याद रखिएगा जो पानी है ना वो गर्म होना चाहिए।
अब तमाम स्पून्स को और फोक्स को जो है ना वो इसके अंदर डाल देना है और डालने के बाद आप कोई भी लिक्विड यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसके अंदर थोड़ा सा लेमन मैक्स ऐड करूँगी। ऐड करने के बाद आपने हाथों से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और 20 मिनट के लिए आपने अपना बाकी काम कर लेना है और इसको इसकी हालत पे छोड़ देना है। अब यहाँ पे मुझे 20 मिनट हो चुके थे और 20 मिनट के बाद जी मैं इनको ऊपर बस पानी गिरा के आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो यहाँ मैंने सिर्फ इसके ऊपर पानी ही गिराया था, साफ़ पानी, और यहाँ पे जी आप लोगों को मैं अभी दिखा देती हूँ तमाम स्पून इतने अच्छे से साफ़ हो चुके थे और इनके ऊपर शाइन भी बहुत अच्छी आ चुकी थी। और ये देख सकते हैं तमाम स्पून्स को मैंने इस कपड़े की मदद से ड्राई कर लिया था। तो यहाँ ये देख सकते हैं आप लोग तमाम स्पून कितने अच्छे से क्लीन हो चुके हैं और उनके ऊपर शाइन भी कितनी अच्छी आ चुकी है। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे एक अच्छा सा कमेंट भी करना। अब जी इसके साथ साथ चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी नेक्स्ट टिप जो है ना वो डस्टबिन को लेकर है। हम लोग क्या करते हैं कि किचन की डस्टबिन में से स्पेशली क्या होता है कि हम लोग उसके ऊपर शॉपर भी चढ़ाकर उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन उसमें से फिर भी स्मेल आती है। बरसात के मौसम में ये ज़्यादा होता है। उसकी वजह ये होती है कि इस मौसम में नमी होती है और जिसकी वजह से स्मेल बहुत ज़्यादा आती है डस्टबिन में से। तो सिंपल हमारे यहाँ पिज़्ज़ा बर्गर तो खाया जाता ही है, तो उसका बॉक्स आप लोगों ने ले लेना है और उसको जो है ना अपने डस्टबिन के साइज़ का कट कर लेना है। याद रखिएगा शॉपर चढ़ाने से पहले आप लोग उसकी शेप का उस गत्ते को कट कर लें और उसके अंदर उसको डाल दें। तो यहाँ पे मैंने इसको जो है ना वो सर्कल शेप का कट कर लिया था और अब मैं इसको अपनी डस्टबिन में नीचे रख दूँगी। पहले आप लोगों ने फिनाइल से डस्टबिन को अच्छे से वॉश कर लेना है। फिनाइल डालकर मैंने अपने डस्टबिन को अच्छे से वॉश कर लिया था। फिर मैंने इसके अंदर जो है ना इस गत्ते को रखने के बाद यहाँ पे मैंने शॉपर रखे हुए थे वो इसके ऊपर चढ़ा दूँगी। आप यकीन करें कभी भी आप लोगों की डस्टबिन में से स्मेल नहीं आएगी, ना ही कभी इनके अंदर कीड़े मकोड़े पड़ेंगे। आप जितना मर्ज़ी इसका यूज़ कर लें। तो है ना कितनी बेहतरीन टिप। उम्मीद करती हूँ ये टिप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगली टिप जो है ना मेरी इस तरह की प्लास्टिक को बॉटल को लेकर है। एक बहुत ही प्यारा हम प्लांट ऑर्गेनाइज़र बनाने वाले हैं। आप लोगों ने इसका जो लोअर पार्ट होगा उसको आपने छुरी को गर्म करके इस तरीके से कट कर लेना है। कट करने के बाद जो इसका अपर पार्ट होगा आप चाहें तो उसको किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैं इस तरह से इसको सर्कल ऊपर से छोटे छोटे इसके हाफ सर्कल्स बना के इसको कट कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं इसको तमाम मतलब इसके छोटे छोटे सर्कल बना के इसके अपर पार्ट को कट करके उसको लोअर पार्ट के साथ जो है ना वो मैं फ़िक्स कर दूँगी। तो अगर आज की वीडियो में कोई भी टिप एंड ट्रिक आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करना, शेयर करना और मुझे comments box में भी ज़रूर बताना। अब जी यहाँ पे जो है ना मैंने इसको कट कर लिया था। कट करने के बाद जी अब जो इसका लोअर पार्ट था उसके अंदर आप हम लोगों ने इस तरीके से इसके साइज़ का होल कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने होल करने के बाद हम इस बॉटल को इस तरीके से इसके अंदर फिक्स कर देंगे और यहाँ पे मैं अब इस बॉटल को स्प्रे करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ ये आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा था हमारा ये प्लांट ऑर्गेनाइज़र। और यहाँ पे मैंने इसके अंदर मिट्टी डाल के इस प्लांट को इसके अंदर लगा दिया था। अब मैं जो है ना इसको अपनी विंडो में रख लूँगी। अब जी इसके साथ साथ चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी नेक्स्ट टिप जो है ना वो कील को लेकर है। जब भी हमें कहीं पे भी कीलें वगैरह का यूज़ करना होता है ना तो हम हथौड़ी का यूज़ करते हैं। और जब हम लोग करते हैं ना तो हमारी फिंगर वगैरह पर लगने का ख़तरा होता है। तो उसके लिए आज मैं आपको एक टिप बताने वाली हूँ। सिंपल आप लोगों ने ले लेनी है कोई भी कील, और अगर आप लोग लगाना चाहते हैं ना तो हमेशा क्लॉथिंग क्लिप का यूज़ करें और इस तरीके से इसको पकड़ के आप चाहें तो हथौड़े या प्लास की मदद से भी लगा लें, तो आप लोगों के हाथ पे कभी भी जो है ना वो प्लास या हथौड़ा कभी भी नहीं लगेगा और आसानी के साथ आपने जहाँ पर भी कील को लगाना हो आप वहाँ पर लगा सकते हैं। तो ये देख सकते हैं कितनी आसानी के साथ मैंने इस कील को लगा लिया था। अब चलते हैं हम अपनी अगली टिप की तरफ। मेरी अगली टिप जो है ना वो केचप के पैकेट को लेकर है। अगर आपके पास एक्सपायर केचप है तो बहुत ही बेस्ट है, या फिर इस तरह का केचप है तो उसका इस्तेमाल बताने वाली हूँ। हमारे यहाँ इस तरह के नलकों पे इतने ज़्यादा पानी के निशान पड़ जाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं उसको स्वीप से या तेज़ाब से क्लीन करते हो कर रहे होते हैं और वो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं। कभी भी इनको स्वीप से या तेज़ाब से क्लीन ना किया करें। सिंपल आपने केचप का पैकेट इस तरीके से एक लगा देना है इसके ऊपर और रखने हैं इस तरीके से टिश्यू पेपर। टिश्यू पेपर रखने के बाद आप लोगों ने ले लेना है सिर, सिंपल सिरका, और थोड़ा थोड़ा सिरका जो है ना आपने इसके ऊपर लगा देना है। तो लिटरली आप लोग 20 मिनट के लिए इसको छोड़ेंगे। 20 मिनट के बाद आप लोगों के नलके इतने अच्छे चमकना स्टार्ट हो जाएंगे। मैं ख़ुद हैरान थी इसका रिज़ल्ट देख के, अमेजिंग रिज़ल्ट है। आप लोग ट्राई करके देखना, इंशाल्लाह ये आपको टिप बहुत अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आप लोग भी कितने अच्छे से जो है ना ये नलका चमक चुका था, तमाम पानी के निशान इसके ऊपर से ख़त्म हो चुके थे। यहाँ पे मैंने साफ़ पानी इसके ऊपर थोड़ा सा गिरा दिया था और ये देख सकते हैं कितने अच्छे से ये शाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो अगली टिप मेरी जो है ना वो खाली नलकी को लेकर है। जब भी धागा नलकी पर से ख़त्म हो जाता है ना तो हम उसको फेंक देते हैं बाकी को। तो सिंपल आप लोगों ने नीचे इसके डबल टेप लगानी है। डबल टेप लगाने के बाद आपने तमाम जो कॉमन पिन्स होती हैं वो इसको इसके अंदर संभाल कर रख देना है और इस तरीके से आप इनको अपने नलकियों वाले बॉक्स में रख सकते हैं। इससे क्या होगा, टाइम पर आपको मिलेंगे और बार बार आपको ढूंढनी भी नहीं पड़ेगी। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके जी, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।